समोसे कचौड़ी भूल जाएँगे जब एक कप गेहूँ के आटे से इतना टेस्टी नाश्ता बनाएँगे। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Star Kitchen में और हम लेकर के आए हैं आज बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो एक कप गेहूँ के आटे से बनके तैयार हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। तो हमने ले लिए हैं लगभग तीन आलू, इनको हमने पहले से उबाल के रख लिया है। बड़े साइज़ के आलू हैं तो तीन आलू लिए हैं, इनको हमने पहले से ही उबाल के रख लिया था। थोड़ी सी मटर भी उसी के साथ उबाली थी तो उसको भी ले लिया है। लगभग कुछ दाने ही होंगे, ज़्यादा नहीं ली है मटर। आलू की मात्रा ज़्यादा है और मटर की थोड़ी सी। आप चाहे तो मटर ना लें अगर पसंद नहीं है, और अगर आलू अकेले से बनाना चाहते हैं तो आप बना लीजिए। इनको कर लेंगे मैश अच्छे से मैसर से। देखिए मैश हो चुके हैं तो एक प्याज लिया है बारीक चॉप किया हुआ, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, एक मिर्ची ली है हमने, और टेस्ट के अनुसार नमक। अब कुछ सूखे मसाले ले लेंगे तो जिसमें हमने धनिया लिया है, हल्दी पाउडर लिया है, धनिया पाउडर लिया है, लाल मिर्ची पाउडर, ख़ास तौर से बच्चों के लिए बना रहे हैं, थोड़ा सा मिर्ची का ध्यान रखें, गरम मसाला पाउडर, और थोड़ी सी हमने अजवाइन ली है। आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं, अजवाइन थोड़ी सी हेल्दी भी होती है और विंटर का सीज़न है तो अच्छी होती है, इसलिए हमने थोड़ी सी अजवाइन ले ली है, आधी चम्मच के करीब। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। और देखिए हमारा मसाला जो है, आलू का मसाला तैयार हो चुका है। अब लेंगे एक कप गेहूँ का आटा। तो हमने एक कप गेहूँ का आटा लिया है। आप चाहे तो आटे की जगह मैदा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आधा कटोरी हमने सूजी ली है। आप चाहे तो सूजी ना लें, आटे ही से ही बना लें। इसमें डालेंगे तेल थोड़ा सा, लगभग डेढ़ चम्मच ऑयल होगा, छोटी चम्मच जो होती है उससे। तो हमने डेढ़ चम्मच ऑयल लिया है, जिससे हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। और टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे। आप चाहें तो ये नाश्ता मैदा से भी अकेले ही बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप गेहूँ से ही बनाएं, आटे से। तो बस अच्छे से मिक्स करेंगे ऑयल को और नमक को। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और बढ़िया सा डो लगा लेंगे। टाइट डो लगाना है, जैसे हम पूरियों के लिए लगाते हैं उसी तरीके का डो तैयार कर लेना है। और देखिए हमारा डो परफेक्ट लग के तैयार हो चुका है, यानी कि आटा एकदम परफेक्ट गूंद चुका है। तो अब हम इसको रख देंगे। देखिए टाइट है तो टाइट ही लगाना है और बस इसको कवर करके छोड़ देंगे कुछ देर के लिए। तब तक हम आटा लेंगे एक कटोरी में लगभग डेढ़ चम्मच।
अब लेंगे हरा धनिया कटा हुआ। टेस्ट के अनुसार नमक और चिली फ्लेक्स, जो कुटी हुई लाल मिर्ची होती है उसको लिया है। टेस्ट के अनुसार नमक लिया है और इसका घोल बना लेना है आटे का। तो बस देखिए हमारा घोल जो है तैयार हो चुका है अच्छे से। तो इसको रखेंगे साइड में और हमारा आटा एकदम परफेक्ट देखिए फूल चुका है। तो अब हम बनाएँगे अपना gehu ke atte ka बढ़िया सा टेस्टी नाश्ता। तो हम इसमें से एक लोई तोड़ लेंगे। तो जो रोटी बनाते हैं उससे थोड़ी सी बड़ी साइज़ लेनी है, क्योंकि हम रोटी से डबल बनाएँगे, यानी कि डबल लेना है। आप जिसमें एक रोटी बनाते हैं उसी के दो ले लीजिए और बस इस तरीके से हम बड़ा सा बेल लेंगे। और देखिए हमें रोटी से बड़ी बेल लेनी है और थोड़ी सी मोटी भी रखनी है। तो बस हमारी बेल चुकी है। तो अब इसमें हम जो मसाला तैयार किया था आलू का, उसको इस तरीके से ऊपर से लगा देंगे, यानी कि अच्छे से हमें फैला देना है। देखिए बढ़िया से फैल चुका है। और अब लगा देंगे हम ग्रीन चटनी। तो बस हमने हरी चटनी ले ली है और अच्छे से फैला देंगे। आप जिस हिसाब से तीखा रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप चटनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमने लिए सॉस, मीठी सॉस जो होती है, टमाटो सॉस, उसको लिया है, उसको भी इसी तरीके से फैला देंगे। और अगर आपको सॉस का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, सिर्फ जो मिर्ची वाली है चटनी उसको ही लगा सकते हैं। तो बस हमने अच्छे से फैला दिया है, क्योंकि बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हमने थोड़ा सा मीठा सॉस लगा दिया है जिससे उन्हें अच्छा लगेगा। और देखिए हमारा एकदम बढ़िया हो चुका है। तो इसमें लगा देंगे हम कट इस तरीके से, ये कट इसी तरीके से हमें कट लगा लेना है, बढ़िया से कट जाएगा। बस इस तरीके से हमें काटना है परफेक्ट। पूरे हमें चार कट लगा लेने हैं इस तरीके से बराबर हिस्सों में। और देखिए हमारे परफेक्ट कट लग चुके हैं। तो अब हम बनाएँगे नाश्ता। तो हमें जो कट लगाए थे उसी से इस तरीके से पलट देंगे। देखिए कितना बढ़िया हमारा नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा। एकदम इजी है, आसान है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इस तरीके से आप बना लीजिए। देखिए एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो जाएगा। और बस एक को उठाएँगे इस तरीके से, थोड़ा सा हाथों से दबाना है जिससे वो परफेक्ट आलू एक दूसरे में चिपक जाएँगे और आलू की जो मात्रा है वो डबल हो जाएगी। बहुत ही बढ़िया नाश्ता लगता है इस तरीके से। और हल्का सा बस दबा देना है जिससे जो आलू है वो निकले ना, सही से सेट कर देना है।
और ये देखिए हमारा बिल्कुल गेहूँ के आटे का एकदम परफेक्ट नाश्ता बनके रेडी है। तो आप इस तरीके से बाहर के समोसे कचौड़ी बिल्कुल भूल जाएँगे जब इस तरीके से नाश्ता बना के एक बार खाएँगे। और बाहर का क्या होता है, अनहेल्दी भी होता है, ज़्यादा नहीं खा सकते हैं। तो इस तरीके से आप घर पे बना के ईज़िली खा सकते हैं। तो देखिए हमारे सारे बन चुके हैं। देखिए एकदम पूरे बन चुके हैं। तो इनको अब हम करेंगे फ्राई, यानी कि सेक लेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हमें लेना है घोल। जो हमने घोल बना के रखा है, हुआ था, उसमें डिप करना है पहले। इस तरीके से हमें किसी बर्तन ऐसी प्लेट में वगैरह में डाल लें, क्योंकि कटोरी में ये सेब थोड़ा सा बड़ा है तो नहीं आएगा, इसलिए हमने घोल को इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है। तो इस तरीके से देखिए हम डिप करेंगे और हमने तेल को गर्म करने के लिए रख दिया है। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुकी है। तो देखिए थोड़ा सा ही ऑयल लगेगा, इनमें ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है, बिल्कुल कम ऑयल में ये फ्राई होके तैयार हो जाएँगे। तो बस हम इस तरीके से रख देंगे। और देखिए बढ़िया से हमारे दोनों तरफ हम अच्छे से मीडियम फ्लेम पर सेक लेंगे। हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो ये अच्छे नहीं सेकेंगे क्रिस्पी। तो बस इनको मीडियम फ्लेम पर सेके। और देखिए कितना बढ़िया हमारा जो नाश्ता है वो बनके रेडी हो चुका है। देखिए एकदम परफेक्ट तरीके का नाश्ता तैयार है। तो इसी तरीके से हम सारे सेक लेंगे अपने, क्योंकि इनकी बड़ी साइज़ है तो दो ही पीसेस आएंगे। आप चाहें तो कोई बड़ा सा पेन या कढ़ाई हो उसमें आप ले लें, जिससे ज़्यादा पीस सिक जाए, क्योंकि इनकी साइज़ बहुत बड़ी है। देखिए तो इस इसलिए इनको दो ही दो सेकना है जिससे अच्छे से सिक जाए। और देखिए बढ़िया से क्रिस्पी सिक चुके हैं, तो इनको हम निकाल लेंगे। इसी तरीके से हमें सारे सेक लेने हैं। और देखिए परफेक्ट हमारा जो आलू का gehu ka nasta है आटे का, वो एकदम परफेक्ट बनके रेडी हो चुका है। तो देखिए कितना बढ़िया है, आप बाज़ार मार्केट नहीं भागेंगे खाने के लिए, एकदम परफेक्ट है। और इस तरीके से आप झटपट बना सकते हैं, कुछ ही मिनटों में आपका जो नाश्ता है बनके रेडी हो जाएगा। और आपको अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना और कमेंट करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली रेसिपी में। Bye bye.